Hello students, welcome back to Sachin math classes. जो हमारा एमएससी का मैथ चल रहा है, partially differential equation and mechanics. अभी हमारा मैकेनिक्स पार्ट चल रहा है बेटा। पार्शियली डिफरेंशियल इक्वेशन जो पार्ट था वो हमने कंप्लीट कर लिया है। तो अभी मैकेनिक्स के ऊपर कंटिन्यूस बात कर रहे हैं। मैकेनिक्स के ऊपर आज हमारा लेक्चर नंबर टेन है, ठीक है। इससे पहले के लेक्चर चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, जाके ले सकते हो। और एमएससी के मैंने काफ़ी मैथ पढ़ा दिए हैं, उनका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है। हाँ, अगर आपको नोट्स का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे आपको नोट्स भी मिल जाएंगे, ठीक है बेटा। आज के टॉपिक के ऊपर चलते हैं कि टॉपिक लेक्चर नंबर टेन क्या है बेटा। लेक्चर नंबर टेन क्या है, Hamilton Principal क्या होता है बेटा, ठीक है बेटा। ये लेक्चर नंबर टेन है। इससे अगले लेक्चर में second form of Hamilton principle सीखेंगे ये, और उससे अगले में पॉइंकेयर कार्टन इंटीग्रल इनवेरिएंट्स। बेटा ये तीनों लेक्चर ना बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों में से एक टॉपिक एग्जाम में आता ही आता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, तीनों पे आपको अच्छी तरह नज़र बना के रखना है, ठीक है। तो चल तो शुरू करते हैं आज का कि Hamilton Principal क्या करते हैं। उससे पहले बेटा आपको पता होना चाहिए कि Action क्या होता है, या इसी का दूसरा नाम है Hamilton सेंस क्या होता है, इसका आपके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए। क्या होता है, let us the consider an arbitrary holonomic system with independent coordinate system. कोई इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट क्यू वन से लेके क्यू एन तक, और क्या है हमारे लैग्रेंजियन फंक्शन दे रखा है, सभी को पता है, T Q Q I dot. ये क्या होते हैं बेटा, हमारे लैग्रेंजियन फंक्शन होते हैं। मैंने अभी तक आपको दो ही चीज़ें पढ़ाई है, एक लैग्रेंजियन फंक्शन पढ़ाए हैं हमने, एक मैंने Hamilton फंक्शन पढ़ाए हैं, ठीक है बेटा। ये क्या होते हैं, L is equal L T Q I और क्यू आई डॉट। इसमें क्या होता है, H is equal to H T Q I P I. बस ये डिफरेंस है। ये Hamilton फंक्शंस होते हैं और ये हमारे क्या होते हैं बेटा, लैग्रेंजियन फंक्शन होते हैं। ये आपको याद रखना है। मैं कंटिन्यूस पढ़ाता हूँ, इसका फॉर्मूला पढ़ाया था प्रूव करना, इसका भी फॉर्मूला मैंने आपको प्रूव करना पढ़ा दिया है। Lagrange function, then the integral W is equal to integral T zero से लेके T one L D T is called action और Hamilton सेंस। इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, Action और Hamilton सेंस। एल की वैल्यू क्या रहेगी, ये हमारी Lagrangian function L is equal to L T Q I Q I का डॉट, ठीक है। ये हमारी एल की वैल्यू है बेटा, ये याद रखना है। टी की वैल्यू फिक्स है, टी नोट से लेके टी वन तक। यहाँ तक किसी को कुछ समझिए, Hamilton सेंस है, इसी का भी हम इस Action का आगे यूज करेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको लिखा कि Action या Hamilton सेंस क्या होता है। चलो अभी आज के टॉपिक के ऊपर चलता है कि Hamilton Principal क्या बोलता है बेटा। क्या बोलता है Hamilton principle, the action W has an external extremal और स्टेशनरी वैल्यू। देखो दोबारा देखो, तो Action डब्ल्यू, इसलिए मैंने पढ़ाया है, अभी अब समझ में नहीं आता Action डब्ल्यू क्या होता है, समझ में आ गया ना आपको Action डब्ल्यू का क्या रोल है, इसलिए मैंने लिखा है वहां पे कि action W has the extremal और स्टेशनरी वैल्यू। Action क्या देगा, या तो एक्सट्रीमल वैल्यू देगा या फिर हम बोल सकते हैं स्टेशनरी वैल्यू देगा, किस पे, स्ट्रेट लाइन पाथ पे।
किस पे देगा? स्ट्रेट लाइन पाथ पे as compare to circular path. Straight line path पे क्या देगा बेटा? एक्सट्रीमल और स्टेशनरी वैल्यू देगा। किसके कंपेयर में? सर्कुलर पाथ के कंपेयर में। वो जो डेल डब्ल्यू है बेटा वो जीरो होगा। क्या है? डेल डब्ल्यू जीरो होगा। दैट इज, ये किसका साइन है? दैट इज, ये डेल डब्ल्यू क्या होगा? जीरो होगा। किसमें? स्ट्रेट लाइन पाथ में हमारा। समझ में आया क्या गिवन है कि जो Action W है वो हमारा एक्सट्रीमल या स्टेशनरी वैल्यू देगा किस पे? स्ट्रेट लाइन पे, ठीक है। और डेल डब्ल्यू हमारा स्ट्रेट लाइन पे क्या है बेटा? जीरो है अलोंग टू स्ट्रेट पाथ पे। सभी इसको ये हमें प्रूव करना है, ये हमारी इसकी स्टेटमेंट है। अब प्रूव करते हैं। Consider an arbitrary holonomic system with the generalised coordinate Q I. क्या क्या ये क्या है हमारा जनरलाइज कोऑर्डिनेट है, लैग्रेंजियन फंक्शन मैंने अभी आपको बताया क्या होता है, ठीक है। Action W हमारा क्या होगा? Action W define by W is equal to T naught से T one L D T, ये हमारा Action हो जाएगा आगे चल के, where L is the elementary action. अब हम कंसिडर करते हैं बेटा, यहाँ से हमारा अभी आगे की चीज़ें शुरू होती हैं। क्या करते हैं, let us the consider an arbitrary family of the path with one parameter alpha. हमने एक पैरामीटर अल्फा यहाँ पे लेट कर लिया बेटा। देखो यहाँ पे क्या है, ये हमारा ग्राफ है, ठीक है। ये हमने टी मान लिया यहाँ पे, यहाँ पे क्या वन मान लिया, यहाँ पे क्या टू मान लिया, देखो ठीक है बेटा। क्योंकि यहाँ पे क्या है हमारा लैग्रेंजियन फंक्शन में क्या है, टी है, क्यू है और क्यू नोट है, यही है ना बेटा। तो ये दोनों तो सेम ही है हमारे, क्यू क्या ही है। तो यहाँ पे मैंने क्यू वन क्यू टू ले लिया, तो इन दोनों के लिए एक एन हो गया हमारा और टी के लिए एक हो गया, तो एन प्लस वन डायमेंशनल है इधर। अगले लेक्चर में जब सेकंड Hamilton Principal आएगा ना तो उसमें हम तीन लेंगे। क्या लेंगे यहाँ पे, क्यू आई आएगा, पी आई आएगा और टी आएगा, आई आएगा। तो इसके लिए एन और इसके लिए भी एन पी आई के लिए भी अलग है और इसके लिए वन, तो two N plus one dimensional लेंगे। दोनों फॉर्म में ये डिफरेंस रहेगा, आगे चल के सब चीज़ सीखेंगे। अब क्या है, let us consider the arbitrary function family of with one variable, one parameter variable लिया है। क्या लिया है कि क्या वाई हमारा क्या रहेगा, Q Y is equal to Q Y T comma alpha पे डिपेंड करेगा। टी की वैल्यू कहाँ तक जाएगी, टी नोट से लेके टी वन तक जाएगी। अब ये अल्फा की वैल्यू सभी को पता है, डेल डब्ल्यू हमारा क्या था, जीरो, किस पे था हमारा, स्ट्रेट लाइन पे। तो अल्फा की वैल्यू जीरो कब होगी, स्ट्रेट लाइन के कोरस्पॉन्डिंग। और alpha not equal to zero किस में होगा, सर्कुलर पाथ में। दो ही पाथ थे ना बेटा, एक तो सर्कुलर पाथ था, एक स्ट्रेट लाइन था। स्ट्रेट लाइन में हमारी वैल्यू क्या थी, जीरो थी। तो यहाँ पे स्ट्रेट लाइन में क्या रहेगी हमारी वैल्यू, जीरो रहेगी। ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अभी let all the path having a common origin m naught and a common terminal point m1। अब देखो जी डायग्राम, इसको मैं आगे बताऊंगा डायग्राम को आपको। क्या है कि इनके ओरिजिन में क्या है एम नोट और टर्मिनल पॉइंट में एम वन क्या है हमारे कॉमन पॉइंट रहेंगे। तो हम लिख सकते हैं कि क्या हुआ टी नोट हमारा किसके इक्वल रहेगा, that is किसके रहेगा, क्या हुआ नोट के इक्वल रहेगा। और क्या one T one comma alpha किसके रहेगा, क्या हुआ आई, ये डैश मत लिखना बेटा, वन है ये हर जगह, ठीक है, वन के इक्वल रहेगा। और जो Action डब्लू है as compare to a path belonging to this family the function of parameter alpha, तो इसको क्या लिखेंगे, देखो डब्लू अल्फा, डब्लू हमारा किस में रहेगा, अल्फा में रहेगा, क्योंकि वो तो हमारा सिंपल डब्लू था एक्शन। अब ये डब्लू हमारा किस पे डिपेंड कर रहा है बेटा, अल्फा पे डिपेंड कर रहा है, अल्फा का फंक्शन है, तो कहाँ से जाएगा, टी नोट से लेके टी तक। तो एल हमारा क्या था, एल टी क्या वाई, क्या वाई का डॉट, तो क्या वाई अभी हमें पता है ये है हमारा, तो क्या वाई टी अल्फा पे डिपेंड कर रहा है हमारा, और क्या वाई नोट पे किस पे, टी अल्फा पे डिपेंड कर रहा है, और डी टी। बस ये चेंज कर दे, क्योंकि हमारा डब्लू किसका पर डिपेंड करने, अल्फा। पहले डब्लू हमारा सिंपल था, टी नोट से टी एल डी टी था, तो एल की वैल्यू हमारी यहाँ पे थी क्या थी, टी क्या वाई और क्या वाई डॉट था। अभी यहाँ पे अल्फा पे डिपेंड करता, तो हमने इसमें अल्फा और कर, ऐड कर दिया टाइम के साथ, ठीक है बेटा। चलो आगे चलते हैं। अभी डेल डब्लू क्या है हमारा, एल डी एल है, क्या है डब्लू हमारा वेट जो एक्शन था टी वन से लेके टी नोट से लेके T one L D T था, तो यहाँ पे डेल बोथ साइड का, तो डेल का मतलब क्या होता है बेटा, डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो मैंने यहाँ डेल बोथ साइड लगा दिया, ठीक है। अब डिफरेंशिएशन कर दो, एल हमारा किस किस का फंक्शन है सभी को पता है। देखो अभी मैं लैग्रेंजियन फंक्शन है एल हमारा, एल के किस किस पे डिपेंड कर रहा है, टी क्या वाई एंड क्या वाई नोट के ऊपर। तो डिफरेंशिएशन करेंगे, सबसे पहले इसका करेंगे टी के रेस्पेक्ट में, क्योंकि पहले फंक्शन का करेंगे, curly L upon curly T, L का टी के रेस्पेक्ट में, और फिर टी का किसके रेस्पेक्ट में करेंगे, टी के में लिख करेंगे या फिर हम लिख सकते हैं डेल टी प्लस का साइन, करली एल का किस में करेंगे, करली क्या वाई का में, और फिर डेल क्या वाई क्या वाई का करेंगे, प्लस का साइन, करली एल अपॉन करली क्या वाई डॉट, और फिर किसका करेंगे, करली क्या वाई डॉट का। बताओ यहाँ तक किसको समझ में नहीं आया, ठीक है। ये तो इनका हमने क्या कर दिया, इसका डिफरेंशिएशन कर दिया, और बाहर किस क्या है, इसके पूरे के बाहर क्या है बेटा, इंटीग्रेशन टी नोट से टी वन, बाहर क्या आ गया डी टी, क्योंकि डी टी के रेस्पेक्ट में करेंगे। यहाँ मैंने समेशन का साइन क्यों लगाया, यहाँ भी बेटा समेशन का साइन आएगा, यहाँ ब्रैकेट लगा लो, ठीक है।
यहाँ भी ब्रैकेट आएगा, क्योंकि समेशन क्यों, क्योंकि आई की वैल्यू वन से एन तक जा रही है हमारी, I lie to one to N, तो इसलिए मैंने यहाँ पे समेशन आई की वैल्यू वन से लेके एन तक लगा दिया दोनों पे, ठीक है। अब टी क्या है हमारा फिक्स है, तो डेल टी क्या हो जाएगा बेटा जीरो, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी जीरो, तो क्या बचेगी, ये दोनों वैल्यू बचेगी, तो मैंने यहाँ पे ये दोनों वैल्यू ले लिया, ठीक है बेटा। अब उसके बाद अभी हमें करना है इंटीग्रेशन, इस डी टी को एक बार इसके साथ लिखो, एक बार इसके लिए समेशन को, और इसको अलग अलग लिख दिया देखो मैंने। अब इस ये वैल्यू तो इस पर कभी भी हमने देखा हो, ये मैथ जब से मैं पढ़ाने लगा हूँ, जब डॉट वाली टर्म आ जाती है, डॉट वाले को हम किससे सोल्व करते हैं, इंटीग्रेशन बाई पार्ट मेथड से। किससे सोल्व करते हैं, इंटीग्रेशन बाई पार्ट मेथड से। इंटीग्रेशन बाई पार्ट मेथड से सोल्व कर लिया इसको, इसको यू माना, इसको वी माना, तो कर ली एल अपॉन कर ली क्या हुआ आई का डॉट, इसका एज it is रखा, इंटीग्रेशन करेंगे कर ली क्या हुआ आई का, इसका इंटीग्रेशन करोगे लिमिट रहेगी टी नोट से टी वन, तो डॉट डॉट है इसके ऊपर, डॉट हट जाएगा बस खाली, क्योंकि अरे आर डैश का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो एक इंटीग्रेशन से डिफ्रेंशिएशन हट जाएगा, एक आर ही बचेगा ना, तो यहाँ से इसका डॉट हट जाएगा, ये बच जाएगा, लिमिट किस पे लग जाएगी, टी नोट से लेके टी वन पे लग जाएगी, फिर माइनस का साइन इंटीग्रेशन टी नोट से टी वन। अब किसका डिफ्रेंशिएशन, इसका differentiation d by d t curly L upon curly क्या हुआ नोट। अब इंटीग्रेशन फिर दोबारा से इसका, तो यहाँ पे फिर दोबारा से क्या जाएगा, कर ली डॉट डी टी, यही आगे मैंने किया हुआ है। चलो आगे चलते हैं, ठीक है बेटा। अब देखो यहाँ पे मैंने इसका डिफ्रेंशिएशन कर दिया, इसको you we का इंटीग्रेशन माइनस का साइन इंटीग्रेशन यू का differentiation d by d t के रेस्पेक्ट में वी का इंटीग्रेशन डी टी, डी टी और लिख लो, ठीक है बेटा। अब आगे क्या किया, अब ये क्या बोल रहा है, यहाँ पे ध्यानपूर्वक सुनना बेटा। जब हमने यहाँ पे ये काम कंप्लीट कर लिया है तो ये क्या बोल रहा है कि ये टर्म किसके इक्वल हो जाएगी, जीरो के। क्यों? कि the circular path and the straight path passing through fix initial and final point. ये जो स्ट्रेट लाइन पाथ है, वो जो सर्कुलर पाथ है, वो हमारे क्या है, उनका फिक्स है इनिशियल और फाइनल पॉइंट। तो द वेरिएशंस कर्ल क्या हुआ की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसमें जीरो हो जाएगी। तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, जीरो। तो हमारी कौन कौन सी टर्म बची, एक ये बचेगी और ये टर्म बचेगी। इन दोनों में देख रहे होंगे आप लोग क्या हुआ डी टी कॉमन है, तो क्या हुआ डी टी कॉमन निकाल दिया, इधर क्या बच गया curly L upon curly क्या हुआ और इधर क्या बच गया d by d t कर कर लाई, बाहर कर लिया डी टी कॉमन है, मैंने कॉमन ले लिया। अब हमें पता है for straight line path alpha is equal to क्या है, that is alpha is equal to zero, ये तो मैंने पहले बताया था। The express under the integral sign is equal to zero, ये पूरी टर्म किसके इक्वल हो जाएगी, जीरो का इक्वल हो जाएगी। तो हमारा ये हम लिख सकते हैं इंटीग्रल में के अंदर वाली टर्म भी किसके इक्वल होगी, जीरो के इक्वल होगी, ये चीज़ लिख सकते हैं ना बेटा, तो वही लिखा मैंने।
और यही हमें प्रूव करना था। लैग्रेंजियन इक्वेशन ये हमारी यही होती है, उससे तो यही क्या होती है, Lagrangian equation of second kind. ठीक है बेटा, अब हैमिल्टन का क्या है, कन्वर्स पार्ट करते हैं। क्या है इसमें कन्वर्स पार्ट भी पूछ लेता है। If some path del W हमारा किसके जीरो है, इक्वल है जीरो के, del W is equal to zero हमने लेट कर लिया है, then the path is straight line. Straight line के लिए डेल डब्ल्यू हमारा जीरो है, हमने लेट कर लिया कि del W is equal to zero, तो हमें पता है डेल लगा एल की वैल्यू, एल की वैल्यू क्या होती है, सॉरी डब्ल्यू की वैल्यू क्या होती है, टी नॉट से लेके T one L D T. Same चीज़ करेंगे, एल हमारा किस किस के कोऑर्डिनेट है, लैग्रेंजियन फंक्शन है, तो टी क्या क्या वाई नोट है, इसका डिफ्रेंशिएशन कर दो थोड़ा दोबारा से, वही तीनों का अलग अलग कर दिया मैंने डिफ्रेंशिएशन, टी फिक्स है तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। जब ये जीरो जीरो हो गई तो ये दोनों वैल्यू बच गई हमारी यहाँ पे। इसका फिर क्या किया हमने, सेकंड वाले टर्म का अगेन इंटीग्रेशन कर दिया, इंटीग्रेशन बाई पार्ट मेथड से वही, फिर इंटीग्रेशन किया तो हमारा फिर यही आ गया। फिर ये वाले टर्म फिर दोबारा से क्या हो जाएगी बेटा, जीरो हो जाएगी, क्योंकि दोनों का इनिशियल और फिक्स पॉइंट है। फिर ये वैल्यू बच गई, फिर हमारा यही आ गया। तो ये हमारा कन्वर्स पार्ट था इसका। तो बेटा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, इसको ध्यानपूर्वक करना। और इसकी जो सेकंड फॉर्म है ना बेटा, वो तो इससे भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। जो सेकंड फॉर्म ऑफ हैमिल्टन करेंगे ना अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर इलेवंथ में, वो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है बेटा। ये एग्जाम में बहुत रेयर चांस में पूछता है, इसको सौ परसेंट पूछता है। दोनों में क्या है, इसमें एन प्लस वन डायमेंशनल है बेटा, इसमें two N plus one dimensional लेंगे, क्योंकि इसमें हमने लैग्रेंजियन फंक्शन का यूज किया है, इसमें हम हैमिल्टन फंक्शंस का यूज करेंगे। तो ये चीज़ आपको याद रखना है बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है। अगला भी हमारा second form of Hamilton principle. तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।